नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। और सज्जनों, एक एक राशि के हिसाब से हम आप लोगों को मुहूर्त देने का प्रयास कर रहे हैं। विवाह के मुहूर्त 2025 में मेष राशि की लड़कियों के लिए कौन कौन से मुहूर्त शुभ हैं जिसके अंदर की विवाह किया जा सकता है, तो वो आप या तो नोट कर लीजिएगा या जब भी कभी आपको देखना हो तो आप वीडियो जो है खोल करके देख सकते हैं, डाउनलोड कर लीजिएगा। तो जो मुहूर्त होता है, सबसे पहले चंद्रमा और बृहस्पति दो ग्रहों को देखा जाता है विवाह के अंदर कि आपकी राशि से, ये लड़की की राशि से चंद्रमा 4, 8 और 12वां ना हो। जैसे आपकी राशि मेष है तो 4 का मतलब कर्क का चंद्रमा, वृश्चिक का चंद्रमा और मीन का चंद्रमा ना हो, तब जो है आपका मुहूर्त बनेगा। अब उसी के साथ बृहस्पति भी देखा जाता है। अब उस बृहस्पति के अंदर 4, 8, 12 ये तो निषेध है ही है। इसमें कुछ पूजाओं के भी जो है योग बनते हैं। जैसे किसी के दूसरा, पांचवा, नवा स्थान में है तो उसमें कोई पूजा की आवश्यकता नहीं होती, सातवां है तो कोई पूजा की आवश्यकता नहीं होती। बाकी जगहों पर अगर बृहस्पति है तो बृहस्पति की पूजा यानी शांति करवाना आवश्यक हो जाता है। अब मैं आपको जनवरी से लेकर के और दिसंबर तक की जो मेष राशि की लड़कियां हैं उनके मुहूर्त कौन कौन से शुभ बनते हैं वो मैं दे रहा हूँ। तो जनवरी के अंदर 14 जनवरी तक तो संक्रांति रहती है, धनु की संक्रांति, जिसको पौष माह भी बोलते हैं, खरमास भी बोलते हैं, उसमें विवाह नहीं होते। तो सबसे पहले 16 तारीख, 18 तारीख, 19 तारीख, 20 तारीख, 21, 22, 26 और 27 जनवरी, ये जनवरी के मुहूर्त मैंने आपको दिए। फरवरी के अंदर 3 फरवरी, 4 फरवरी, 7 फरवरी, 8 फरवरी, 14 फरवरी, 15 फरवरी, 16 फरवरी, 18 फरवरी, 23 फरवरी और 25 फरवरी और 26 फरवरी, ये फरवरी के मुहूर्त हैं। और मार्च के अंदर 1, 2, 3 और 6 मार्च, ये जो हैं आपके लिए उपयुक्त और श्रेष्ठ जो है मुहूर्त उसके अंदर बनते हैं।
इसके पश्चात सीधा चैत्र का महीना आ जाता है, तो चैत्र का महीना भी खरमास कहलाता है, उसमें भी विवाह आदि नहीं होते। तो अप्रैल में जा कर के और मुहूर्त निकलेंगे तो 14 अप्रैल, 18 अप्रैल, 19, 20 अप्रैल, 21, 22 अप्रैल, 23 अप्रैल, 29 और 30 अप्रैल, ये अप्रैल के मुहूर्त हुए। इसके बाद मई में 1, 5, 6 मई, 7, 8 मई, 15, 17, 18, 19 और 24 मई और 28 मई। अब चलते हैं जून के महीने में। 1 जून, 2 जून, 4 जून, 7 और 8 जून, ये जो हैं आपके मुहूर्त हैं। अब इसके आगे फिर देवसेन काल आ जाता है, उसमें शुभ विवाह के मुहूर्त नहीं होते। 18 अक्टूबर से लेकर के और 5 दिसंबर तक कर्क में जो गुरु हैं, बृहस्पति हैं, वो उच्च के रहेंगे तो वो श्रेष्ठ फल देंगे। अगर किसी के चौथा, आठवां, 12वां भी बृहस्पति आ रहा है तो उसमें भी विवाह के मुहूर्त किए जा सकते हैं। अब मैं आपको इसके बाद फिर सीधा दिसंबर में मुहूर्त है, 10 दिसंबर, 11 दिसंबर के अंदर जो है आपके विवाह के मुहूर्त आएंगे। तो उसमें आप जो लग्न है, विवाह के फेरों का मंडप का जो लग्न है, वो किसी भी अपने पुरोहित से, किसी भी विद्वान ज्योतिषी से या अपने गुरु आदि से आप जान करके और लाभ उठाएं। अब इसके अलावा अगर आपको और कोई जानकारी की आवश्यकता है तो इन नंबरों पर संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं हैं वो अर्पण करके और आप चाहे मुहूर्त को जानकारी लें और चाहे आप मुहूर्त के अलावा आप ज्योतिष से संबंधित या वास्तु से संबंधित जो भी आपको जानकारी चाहिए वो जानकारी लेकर के लाभ उठाएं। नमस्कार।